नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, लेकर आ गए हैं कुछ ऐसे यूजफुल टिप्स जिनको अपना के आपके घर किचन के काम हो जाएँगे बहुत ज़्यादा आसान। अगर आपको आज के टिप्स ज़रा भी यूजफुल लगते हैं तो एक लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हूँ सब्सक्राइब कर लेना। देरी ना करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। फ़र्स्ट टिप है यहाँ पर बॉटल को लेके। सर्दी का मौसम आ गया है और हम लोग इसमें गर्म पानी वगैरह भर के पीते हैं। तो जब भी पानी वगैरह इसमें भरते हैं और अच्छे से इसको साफ़ नहीं कर पाते हैं तो इसमें खारे पानी के निशान वगैरह पड़ जाते हैं। साथ ही इसमें गंदगी वगैरह चिपक जाती है। तो आप क्या करिए, ले लीजिए अच्छे से गर्म पानी और इसमें आपको भर देना है। इसके बाद में आपको लेना है कोई भी डिटर्जेंट पाउडर, आधा चम्मच डाल दीजिए और डाल देना है आधा चम्मच सोडा। इसके बाद में ले लेना है नींबू। नींबू के रस को आप इस तरीके से में डाल दीजिए और ढक्कन को अच्छे से बंद कर देना है। तो जैसे आप नींबू वगैरह डालेंगे, आप देखेंगे इसमें काफ़ी ज़्यादा झाग जैसे बनने लगेगा। इस तरीके से बंद करके बस थोड़ा सा इसको हिला दीजिए, आप देखेंगे जो भी इसमें गंदगी वगैरह होगी बहुत ही अच्छे से निकल के आ जाएगी। आपको यहाँ पर ब्रश वगैरह कुछ भी नहीं चलाना है, बस इस तरीके से हिला देना। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें झाग बन गया है। इसके बाद में आप इसको किसी अलग बर्तन में पानी को निकाल लीजिए और इसको अच्छे से साफ़ कर लीजिए। आप देख सकते हैं पानी में कितनी ज़्यादा गंदगी निकल के आ गई है जो भी बोतल में लगी हुई थी। तो इस तरीके से आप बोतल को बिना ब्रश के साफ़ कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी और आपकी बोतल भी बहुत ही अच्छे से साफ़ हो जाएगी। अगली टिप है यहाँ पर, जहाँ पर भी हम लोग सिलेंडर वगैरह रखते हैं तो वहाँ पर इस तरीके से फर्श में जंग के निशान पड़ जाते हैं। आप देख सकते हैं सिलेंडर के नीचे कितने ज़्यादा निशान जैसे पड़ गए हैं। तो जब भी आप सिलेंडर वगैरह लाएँ और सिलेंडर जहाँ पर रखें तो आप क्या करिए, सिलेंडर के नीचे इस तरीके से ले लीजिए वैसलीन और वैसलीन को आपको इसके नीचे वाले हिस्से में इस तरीके से लगा देना है। इसके बाद में आप चाहें जहाँ भी सिलेंडर रखिए, जो फर्श में जंग वगैरह के निशान पड़ जाते हैं बिल्कुल भी नहीं पड़ेंगे। तो इस तरीके से आपको अच्छे से लगा देना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस तरीके से लगा दिया है। इसके बाद में आप इसको जब भी फर्श में रखेंगे तो जंग वगैरह बिल्कुल भी नहीं लगने वाली है। अगली टिप है यहाँ पर आपको ले लेना है कोई भी पुराना दिया और ले लेना है आपको कॉटन। कॉटन को आपको इस तरीके से मोड़ के कर लेना है तैयार। इसको आपको गुलाई में इस तरीके से मोड़ लेना है। इसके बाद में आपको ले लेना है वैसलीन। वैसलीन इस तरीके से उंगली में निकाल के और आपको इसके ऊपर कुछ ऐसे लगा देना है। थोड़ा अच्छे से इसमें लगाना है आपको वैसलीन को।
इसके बाद में आप इसको दिया में इस तरीके से रख दीजिए और ले लीजिए लौंग। लौंग को आपको इस तरीके से पाउडर जैसे बना के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आप दो से तीन लौंग ले लीजिए और अच्छे से बारीक कूट लीजिए और इसके ऊपर डाल दीजिए। यहाँ पर मैंने लिया हुआ है लहसुन और प्याज के छिलके। इनको आपको बारीक बारीक तोड़ के इसी पे डाल देना है और इस तरीके से जला देना है। इसको आपको शाम के टाइम पर जलाना है। इस दिया को आपको जला के रख दीजिए। जो शाम के टाइम हमारे घर में मच्छर या कीड़े वगैरह निकलने लगते हैं, इसकी स्मेल से कीड़े वगैरह भाग जाएँगे। इसके अलावा आप इसको रख दीजिए किचन सिंक में, क्योंकि किचन सिंक में पाइपलाइन के थ्रू बहुत सारे कीड़े आने लगते हैं, कॉकरोच हैं और भी कीड़े, साथ ही पाइपलाइन के थ्रू बैड स्मेल भी आने लगती है खाने पीने की चीज़ें जाने की वजह से। तो आप इस दिया को जब जला, जलने लगे और इसको बुझा दीजिए, जो इसका धुआँ है उसको आपको इस तरीके से इसके ऊपर पलट के रख देना है। तो इससे जो भी नाली के अंदर कीड़े वगैरह हो जाते हैं या इससे कॉकरोच वगैरह आने लगते हैं, बैड स्मेल आने लगती है, सारी चीज़ें समाप्त हो जाएँगी। तो इस तरीके से आपको दिया को इसमें रख देना है। तो इससे आप किचन सिंक को भी साफ रख सकते हैं। अगली टिप्स है यहाँ पर मैंने लिया हुआ है यहाँ पर हैंगर। हैंगर को आपको करना क्या है, जो ऊपर का हिस्सा है इसको हल्का सा सीधा कर लेना है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा तो नहीं हुआ था, मैंने यहाँ पर काफ़ी कोशिश की लेकिन थोड़ा सा सीधा हो गया था। इस तरीके से आपको इसको कर लेना है। इसके बाद में आप ले लीजिए कोई भी डंडी। अगर आपके पास वाइपर पोछा की टूटी हुई डंडी हो उसको लगा लीजिए, नहीं तो इस तरीके से लकड़ी वाला डंडा लेके इसको अच्छे से आपको सेट कर लेना है। इसको बहुत ही अच्छे से बांधना है जिससे कि ये इधर उधर बिल्कुल ना हिले। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस तरीके से बांध लिया है। अगर आपके पास तार वगैरह पड़े हों, जैसे कि चार्जर के वायर हैं और भी किसी प्रकार के, उससे आप बांधिए तो और भी अच्छे से बन जाएँगे, लेकिन मेरे पास नहीं थे तो मैंने यहाँ पर देख सकते हैं कपड़े की सहायता से इसको बांधा हुआ है। इसके बाद में आपको ले लेने हैं पुराने बेकार मोजे और इस तरीके से आप इसमें पहना दीजिए। तो दोनों साइड मैंने इस तरीके से पहना दीजिए है, लेकिन अभी ये ठीक नहीं लग रहा था तो मैंने एक जोड़ी मोजे इसमें और पहना दिए हैं जिससे कि ये हमारा अच्छे से पोछा बन के तैयार हो जाए। तो इस तरीके से आपको पुराने मोजे पहना के इसको अच्छे से सेट कर लेना है जिससे कि ये बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इसको बना के कर लिया है तैयार। इसके बाद में आपको करना क्या है, ले लेना है पानी और इसके ऊपर आप हल्का हल्का पानी छिड़क दीजिए। अगर आपको अच्छे से पोछा लगाना हो तो आप मोजे भिंगा के और पानी को निचोड़ के लगाइए। तो यहाँ पर हल्का हल्का मुझे पोछा लगाना था तो इस तरीके से आप लगा लीजिए। और जब जहाँ भी आपके घर में कूड़ा पड़ा हो तो इस तरीके से आप कूड़ा भी साफ़ कर सकते हैं, साथ ही पोछा भी लगता जाएगा। तो ऐसे आप इसको बना के एक साथ झाड़ू पोछा कर सकते हैं और देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं निकलता है और ये बहुत ही अच्छे से काम भी करता है।
आप देख सकते हैं कूड़ा वगैरह इससे कितनी अच्छे से समेटता जा रहा है और जो हमारा टाइल्स वगैरह है वो भी बहुत ही अच्छे से इससे साफ़ हो जाता है। इसके अलावा जो हमारे घर में कोने वगैरह होते हैं, जैसे कि बेड के नीचे, बक्से के नीचे, टेबल के नीचे, जहाँ तक झाड़ू वगैरह नहीं पहुँचता है या हमारे हाथ वगैरह नहीं जा पाते हैं कम जगह होने की वजह से, वहाँ पर आप इससे सफ़ाई के लिए बहुत ही अच्छे से कोने वगैरह साफ़ हो जाते हैं। बेड वगैरह के नीचे भी आप इससे धूल वगैरह निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से काम करता है। अगर आपको पोछा लगाना हो तो इसको अच्छे से भिंगा लीजिए, ये बहुत ही अच्छे से काम करेगा। जो भी आपके घर में कोनों वगैरह में धूल मिट्टी नहीं लगी होगी, बहुत ही अच्छे से निकल के आ जाएगी। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से धूल मिट्टी निकल के इससे आ गई है। तो ऐसे आप फ्री का पोछा बना के तैयार कर सकते हैं और पूरे घर में झाड़ू पोछा एक साथ कर सकते हैं। साथ ही कोने वगैरह की सफ़ाई भी इससे बहुत ही अच्छे से हो जाती है। आप देख सकते हैं इसमें कितनी ज़्यादा धूल निकल के आ गई है। अगली टिप्स है, जब भी हम लोग दूध वगैरह का बर्तन खाली करते हैं तो उसमें बहुत सारी क्रीम वगैरह चिपकी रहती है। आप देख रहे हैं इसमें मलाई कितनी ज़्यादा लगी हुई है और सर्दी की वजह से ये और भी अच्छे से इसमें चिपक जाती है। तो आप क्या करिए, जब भी दूध का बर्तन खाली कर रहे हो तो उसी बर्तन में आप आटा लगा लीजिए, तो जो भी इसमें क्रीम वगैरह लगी होगी आटे में निकल के आ जाएगी। इससे आपका आटा भी सॉफ्ट लग जाएगा और जो क्रीम लगी होगी वो भी निकल के आटे में आ जाएगी। तो इस तरीके से आप आटे को लगा लीजिए। इसके बाद में जब आप इसकी रोटियाँ बनाएँगे तो रोटियाँ काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बनने वाली हैं। यहाँ पर देख सकते हैं भगोना भी हमारा कितने अच्छे से साफ़ हो गया है और जो क्रीम वगैरह थी वो भी बहुत ही अच्छे से निकल के आ गई है। अगली टिप्स है यहाँ पर मटर छीलने को लेके। जब भी हम लोग मटर ज़्यादा मात्रा में ले आते हैं और छीलना होता है, एक एक करके इस तरीके से उंगलियों से छीलते हैं। तो आप देख सकते हैं इसके जो ऊपर वाला हिस्सा आता है होता है काफ़ी देर में टूटता है, जिससे नाखून वगैरह भी दर्द करने लगते हैं और साथ ही बहुत ज़्यादा टाइम भी लग जाता है। तो जब भी आप मटर वगैरह छीलें तो ले लीजिए अच्छे से गर्म पानी और उसमें डाल दीजिए मटर को और इस तरीके से ढक के इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। थोड़ी देर जब बाद जब आप इसको देखेंगे, जो भी इसके छिलके होंगे काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएँगे। आप देख सकते हैं इसको मैंने लगभग दस मिनट के लिए छोड़ दिया था। जो छिलके हैं इसके काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इस तरीके से आपको इसको अच्छे से गर्म पानी डाल के और दस मिनट के लिए छोड़ देना है। इसके बाद में आप इसको निकाल लीजिए अलग। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पानी से इसको निकाल के अलग कर लिया है और आपको ले लेना है कोई भी साफ़ कपड़ा। कपड़े को आप इस तरीके से फैला के और जो मटर निकाला हुआ है इसको आपको डाल देना है। मटर आपको कुछ इस तरीके से हल्का हल्का फैलाना है। फैलाने के बाद में आपको जो आधा कपड़ा बचाया है उसको आपको इस तरीके से पलट देना है।
पलटने के बाद में आप ले लीजिए कोई भी चूड़ी वगैरह। अक्सर हम लोग हाथों में इस तरीके से चूड़ी, कंगन वगैरह पहने ही रहते हैं, चाहे तो आप वही कंगन ले लीजिए। अगर कंगन नहीं पहने हैं तो कोई दूसरा कंगन लेके इस तरीके से आप चला दीजिए। जैसे ही आप कंगन चलाते जाएँगे, आप देखेंगे कलियाँ बहुत ही अच्छे से खुलती जाएँगी और इसके दाने निकलते जाएँगे। तो ऐसे आप झटपट तरीके से मटर छील के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको हल्की चीज़ ही लेनी है। अगर कोई भारी चीज़ लेके इस तरीके से तोड़ेंगे तो दाने वगैरह फूट जाएँगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कंगन की सहायता से कितने अच्छे से मटर छिलके तैयार हो गई है। इसके बाद में आप इसको हाथों से इस तरीके से मसल लीजिए, जिससे कि जो छिलके में थोड़े बहुत दाने रह जाते हैं वो भी अच्छे से निकल जाएँगे। तो ऐसे आप किलो किलो मटर भी कम समय में छील के तैयार कर सकते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और आपके हाथ वगैरह भी दर्द नहीं करेंगे। और देख सकते हैं मटर कितनी अच्छे से छिलके तैयार हो गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मटर इस तरीके से छिल गई है। तो ऐसे आप बिना मेहनत के कम समय में मटर छील के तैयार कर सकते हैं। अगली टिप है, पार्टी का सीज़न चल रहा है। जब भी हम लोग इस तरीके से बेंदी वगैरह ज्वेलरी के साथ में लगा के जाते हैं तो ये इधर उधर फिसलने लगती है, जिससे कि हम लोग बहुत ज़्यादा परेशान भी हो जाते हैं। साथ ही ये देखने में भी अच्छी नहीं लगती है। तो जब भी आप बेंदी वगैरह लगा के जा रहे हो और ये फिसल रही हो तो आप क्या करिए, ले लीजिए डबल साइड और बिल्कुल छोटा सा टुकड़ा आपको निकाल लेना है और बेंदी के पीछे वाले हिस्से में इसे आप लगा लीजिए तो ये बिल्कुल दिखेगा भी नहीं। और जब आप बेंदी लगाएँगे, ऐसे सेट करेंगे तो बेंदी आपकी इधर उधर बिल्कुल नहीं फिसलेगी। अगर आपको आज की टिप्स ज़रा भी यूजफुल लगे हों तो एक लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए हों सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, जिससे कि और भी लोग इन टिप्स का लाभ उठा सकें।